Hi guys, मेरा नाम है diptanu, आप सभी देख रहे हो आप ही के चैनल diptanu shil को। तो स्वागत है आप सभी का facebook page ka A B C D show का नाइनटीन्थ एपिसोड पे। दोस्तों, लास्ट एपिसोड पे भी आप में से बहुत सारे दर्शकों ने बहुत सारे क्वेश्चन पूछ डाला कमेंट सेक्शन पे जाके, और वहां से ही मैंने आज के एपिसोड के लिए बेस्ट फाइव क्वेश्चन को पिक किया है। आज का एपिसोड बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल होगा क्योंकि क्वेश्चन ही ऐसा आप लोगों के द्वारा पूछा गया है। तो बिना किए आपको बोर, चलिए शो को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है वो है, बूस्ट पोस्ट से इनऑथेंटिक एंगेजमेंट आता है क्या सर? तो ये जो क्वेश्चन है ये एक ट्रिकी क्वेश्चन है, और अगर इसका एक वर्ड पे आंसर दूं तो आता भी है और नहीं भी आता है। अब आता क्यों है और नहीं आता क्यों है ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। पोस्ट को हम जब भी बूस्ट करते हैं पैसा लगा के, तब उस पोस्ट का जो कंटेंट होता है वो एंगेजमेंट बेट होता है कि नहीं होता है, उसके ऊपर इनऑथेंटिक एंगेजमेंट आना या ना आना डिपेंड करता है। बहुत सारे कंटेंट ऐसा होता है जहाँ पे हम लोग एंगेजमेंट बेट करके रखते हैं, और एंगेजमेंट के बारे में, एंगेजमेंट बेट के बारे में अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल पे विजिट कीजिए, दूसरे वीडियो को देखिए तो आपको समझ में आएगा। एंगेजमेंट बेट अगर आप आपके कंटेंट में करके रखोगे और उस कंटेंट को आप पैसा देके बूस्ट करोगे तो इस केस पे आपके कंटेंट पे इनऑथेंटिक एंगेजमेंट का इशू ज़रूर आएगा। अगर आपने ओरिजिनल फेसबुक के पॉलिसी रूल्स को मान के पोस्ट को बूस्ट करोगे और आपका कंटेंट में ऐसा कोई भी एंगेजमेंट बेट नहीं रहेगा तो आपका कोई भी इशू नहीं होगा, इनऑथेंटिक एंगेजमेंट बिल्कुल भी नहीं आएगा। बढ़ता हुआ अगले क्वेश्चन की तरफ, sir first ten K follower complete करना होता है या थर्टी के मिनट्स व्यू कंप्लीट करना होता है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का डायरेक्ट आंसर ये है कि आपको पहले दस के फॉलोअर जो है वो कंप्लीट करना ज़रूरी है। अगर आपके पेज पे दस टेन के फॉलोअर कंप्लीट हो जाता है और उस टाइम से लेके जब भी आपका टेन के फॉलोअर कंप्लीट होता है उस टाइम से लेके कोई भी लास्ट सिक्सटी डेज में थर्टी के व्यू जो है वन मिनट वो कंप्लीट हो जाएगा तो आपका पेज इन स्ट्रीम एड से मोनेटाइज होने के लिए एलिजिबल हो जाता है। तो ये डाउट भी क्लियर हो गया। अब बढ़ता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ, can I earn money with motivational page on Facebook, I just upload photo not video. तो क्या मैं फेसबुक पेज पे मोटिवेशनल टॉपिक डाल के फेसबुक पेज को मोनेटाइज कर सकता हूँ? मैं वीडियो नहीं डालता हूँ, सिर्फ फोटोज़ डालता हूँ। हाँ, आप मोनेटाइज कर सकते हो अगर कंटेंट जो भी आप पेज पे डालते हो वो आपका खुद का कंटेंट है तो। और उसके साथ कंडीशन ये है, अगर आप सिर्फ फोटो डाल के मोनेटाइज करना चाहते हो तो सिर्फ और सिर्फ फेसबुक का ब्रांड कोलैब टूल से ही मोनेटाइज कर पाओगे। इन स्ट्रीम एड से अगर आपको मोनेटाइज करना है तो आपको आपके पेज पे वीडियो डालना पड़ेगा।
बढ़ता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ, वो है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मुझे बहुत अच्छा लगा। I am from Pakistan, my brother lives in Australia, I want to use his laptop and his Facebook through team viewer to run a Facebook page and monetize it. Will this method be okay? यहाँ पे इन्होंने ही आंसर भी कर दिया और क्वेश्चन भी इन्होंने ही पूछा है। हाँ, आप ये ट्रिक यूज़ कर सकते हो, ये बहुत अच्छा ट्रिक्स है क्योंकि हमको पता है नेपाल, पाकिस्तान ये सब कंट्री फेसबुक इनस्ट्रीम एड से मोनेटाइज करने के लिए जो एलिजिबल कंट्री होते हैं उसमें से बिलोंग्स नहीं करता है, तो वो सब कंट्री में ये जो ट्रिक है इसको यूज़ किया जा सकता है। आप नेपाल से बैठ के ही कहीं बाहर कंट्री में अगर कोई भी आपका रिश्तेदार रहता है तो उनको यूज़ करके, उनके प्रोफाइल को यूज़ करके टीम व्यूअर के द्वारा आप आपके पेज को पाकिस्तान या नेपाल से बैठ के मोनेटाइज कर सकते हो। ये ट्रिक बहुत अच्छा है, आप भी यूज़ करो और मुझे ज़रूर बताना इंस्टाग्राम पे, मेरा इंस्टाग्राम आईडी है शील डॉट diptanu, कि ये ट्रिक आप लोगों के लिए काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब बढ़ता हूँ आज के शो का लास्ट क्वेश्चन। इंस्टाग्राम पे मेरा अट्ठाईस के फॉलोअर है, अगर मैं इंस्टाग्राम पर फेसबुक पेज का लिंक सेंड करूँ और वहाँ से ट्रैफिक को फेसबुक पे लेके आऊँ तो क्या वो मोनेटाइज होगा? हाँ, ज़रूर मोनेटाइज होगा। आप सिर्फ इंस्टाग्राम पे नहीं, अगर दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी आप एक्टिव हो, जैसे कि मान लो लिंक्डइन, ट्विटर और बाकी जो भी है यूट्यूब, वहाँ से भी ट्रैफिक को अगर रीडायरेक्ट करके आपके फेसबुक पेज पे लाते हो तो ये कोई इलीगल चीज़ नहीं है, जेन्युइन है, आप करो और आपका मोनेटाइजेशन ज़रूर ऑन होगा। तो आशा करता हूँ आज का ये शो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया है। अगर आप भी चाहते हो कि आपका क्वेश्चन नेक्स्ट शो में पिक हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जाना, तो मैं नेक्स्ट शो में आप लोगों का क्वेश्चन ज़रूर पिक करूंगा और फिर से एक नए एपिसोड के साथ मैं आऊँगा। आज के इस एपिसोड पे इतना ही दोस्तों, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मम्मी पापा का नाम करो दोस्तों। बाय।